नमस्कार दोस्तों, BOLE INDIA के एक और नए वीडियो में आप सबका स्वागत है। मैं हूं मंजर आलम। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक बार फिर चर्चा करेंगे रूस और Ukraine के बीच बढ़ते तनाव पर। चर्चा इसलिए जरूरी हो जाता है क्योंकि अब तक रूस अकेले था और Ukraine के साथ America समेत कई पश्चिमी देश खड़े थे, लेकिन अब रूस की मदद के लिए चीन सामने आ गया है। हालांकि चीन का रूस के समर्थन में सामने आने के कुछ ही घंटों बाद भारत ने भी Ukraine संकट पर अपना बयान जारी कर दिया है। क्या है भारत का वो बयान, आपको ये भी बताएंगे और चीन के सामने आने से भारत की मुश्किलें कैसे बढ़ सकती हैं उस पर भी चर्चा करेंगे। इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, इससे पहले भी हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें रूस और Ukraine के बीच चल रहे तनाव के कारण डिटेल्स में समझाए थे। अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। वीडियो का लिंक आई बटन दबाने से मिल जाएगा और यहाँ मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उस वीडियो का लिंक डाल दूंगा। आगे बढ़ने से पहले आपको याद दिला दें कि अगर आप नए हैं और अभी अभी हमारे चैनल पर आए हैं तो फौरन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाल बटन जरूर दबाइएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। America और पश्चिमी देशों के दबाव पर रूस और Ukraine के बीच हुए शांति वार्ता के बाद ऐसा लग रहा था कि शायद युद्ध का खतरा फिलहाल टल गया है, लेकिन कुछ ही घंटों के बाद स्थिति और नाजुक हो गई जब America ने Ukraine पर रूस की शर्तें ठुकरा दी। America ने Ukraine को नाटो का हिस्सा बनाने से रोकने की रूस के शर्त को ठुकरा दिया, जिसके बाद रूस और Ukraine के सीमाई इलाकों में एक बार फिर तनाव चरम पर है। उधर रूस ने भी स्पष्ट कर दिया है कि अब नाटो देशों के साथ समझौते की उम्मीद लगभग खत्म हो गई है। उधर अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने रूस से कहा है कि उनका देश Ukraine संकट से निपटने के लिए अब हर तरह से तैयार है, लेकिन उन्होंने ये भी कहा है कि अगर रूस Ukraine के प्रति नर्म रवैया अपनाता है तो बातचीत के जरिए समस्या का समाधान ढूंढा जा सकता है। अब चर्चा करते हैं चीन की चाल की, जो भारत की मुश्किलें बढ़ा सकता है।
Ukraine को लेकर रूस और America समेत नाटो देशों में जंग के मंडराते काले बादलों के बीच चीन ने भी माहिर खिलाड़ी की तरह अपनी चाल चल दी है। चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने इस पूरे विवाद में खुलकर रूस का समर्थन किया है। माना जा रहा है कि चीन ने इस मौके को भुनाते हुए रूस की सहानुभूति हासिल करने की कोशिश की है। उधर चीन के इस दांव से भारत की टेंशन बढ़ सकती है। क्या है पूरा मामला, इसे समझने की कोशिश कीजिए। एक्सपर्ट्स बताते हैं कि भारत का चीन के साथ सीमा विवाद चल रहा है और दोनों ओर से मिलाकर करीब एक लाख सैनिक इस वक्त सीमा पर तैनात है। वहीं भारत चीन से निपटने के लिए बड़े पैमा, बड़े पैमाने पर हथियार रूस से खरीद रहा है। भारतीय सेना के करीब साठ फीसदी हथियार रूसी मूल के हैं। ऐसे में चीन की रूस से नजदीकी भारत के लिए समस्याएं खड़ी कर सकती है। भारत ने Ukraine रूस विवाद में अभी तक कोई आधिकारिक बयान नहीं दिया था, लेकिन पूरे घटनाक्रम पर नजदीकी से नजर बनाए हुए था। विशेषज्ञों का कहना है कि दोनों ही पक्षों में भारत के रणनीतिक भागीदार शामिल हैं। ऐसे में भी ऐसे में एक भी गलत कदम पहले से जटिल चले आ रहे कूटनीतिक रिश्तों को संकट में डाल सकता है। भारत को रूस के शक्ति प्रदर्शन पर चिंता तो जरूर है, लेकिन वह मॉस्को के साथ अपने संबंधों को संकट में नहीं डाल सकता। चीन के साथ चल रहे तनाव में America भी भारत की पूरी मदद कर रहा है। ऐसे में उसके साथ रिश्ते भी अहम हैं। भारत को यह भी डर है कि अगर रूस पर और ज्यादा प्रतिबंध लगते हैं तो वह चीन के ज्यादा करीब चला जाएगा। दोस्तों, आपको बता दूं कि Ukraine को लेकर दुनिया दो हिस्सों में बंट चुकी है और अब पहली बार भारत ने आधिकारिक तौर पर Ukraine संकट पर बयान दिया है। क्या है वो बयान, देखिए स्क्रीन पर। Ukraine संकट पर भारत का बयान। भारत ने पहली बार प्रतिक्रिया देते हुए शांति और स्थिरता बनाने की बात कही है। भारतीय विदेश मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए बयान में शुक्रवार को कहा गया है कि भारत दीर्घकालिक शांति और स्थिरता के लिए निरंतर राजनयिक प्रयासों के माध्यम से स्थिति के शांतिपूर्ण समाधान का आह्वान करता है। शुक्रवार को साप्ताहिक ब्रीफिंग में भारतीय विदेश मंत्रालय के आधिकारिक प्रवक्ता अरिंदम अरिंदम बागची ने Ukraine संकट पर भारत सरकार की स्थिति को स्पष्ट किया है।
दोस्तों, अब आपको वर्ष दो हज़ार चौदह में लिए चलते हैं और बताते हैं कि भारत ने उस वक्त क्या बयान दिया था। आपको बता दें कि इससे पहले भी रूस और Ukraine के बीच साल दो हज़ार चौदह में युद्ध हो चुका है, जब रूस ने Ukraine पर हमला करते हुए क्रीमिया पर कब्जा कर लिया था और मार्च दो हज़ार चौदह में तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की सरकार ने रूस के पक्ष में बयान जारी किया था। दो हज़ार चौदह में भारत सरकार ने कहा था कि Ukraine और क्रीमिया में रूस का तार्किक हित जुड़ा हुआ है, जिसके बाद भारत के रुख की रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने सराहना की थी। लेकिन इस बार भारत की पहली प्रतिक्रिया में बीच का रास्ता अपनाया गया है और विश्लेषकों का कहना है कि अब दो हज़ार चौदह जैसे हालात नहीं हैं और भारत के लिए दो महाशक्तियों America और रूस के बीच तालमेल बिठाना आसान नहीं रहा है। विशेषज्ञों का कहना है कि वैसे भारत की कोशिश होगी कि वे महाशक्तियों की लड़ाई के बीच नहीं आए, लेकिन कई बार आप बीच में आए बिना भी प्रभावित होते रहते हैं और चीन का रूस के समर्थन में सामने आने से भारत के लिए इसके आसार ज्यादा बढ़ गए हैं। दोस्तों, अब प्रश्न ये पैदा होता है कि भारत के इस बयान से रूस के राष्ट्रपति कितने खुश होंगे। तो इस बारे में मैंने कई समाचार पत्रों को खंगाला, उससे जो कुछ जो भी बातें निकलकर सामने आई हैं वे मैं आपके सामने रख रहा हूं। विश्लेषकों का विश्लेषकों का मानना है कि रूसी राष्ट्रपति भारत का साथ तो चाहते हैं, लेकिन इस बार रूस भारत से ज्यादा चीन का साथ चाहेगा और अगर रूस Ukraine पर हमला करता है और America के साथ साथ पश्चिम देश रूस पर प्रतिबंध की घोषणा करते हैं तो फिर रूस को सबसे ज्यादा चीन की जरूरत होगी और चीन ही रूस को उस संकट से निकाल सकता है। लेकिन विश्लेषक इस बात पर भी चिंता जता रहे हैं कि भारत अपनी जरूरतों का साठ प्रतिशत से ज्यादा सैन्य सामान की खरीदारी रूस से करता है, लिहाजा आने वाला वक्त में रूस का रुख भारत को लेकर क्या होगा, क्या रहने वाला है, ये भी देखने वाली बात होगी। दोस्तों, वीडियो खत्म करने से पहले आपको एक और जानकारी देता चलूं। Ukraine और रूस के बीच युद्ध छिड़ने की आशंका के मद्देनजर कई देश काफी चिंता में हैं। धीरे धीरे कई देश Ukraine में मौजूद अपने नागरिकों को एडवाइजरी जारी कर रहे हैं।
पहले America ने अपने दूतावास कर्मियों के परिवार वालों को Ukraine छोड़कर स्वदेशी स्वदेश आने को कहा था। उसके बाद कनाडा में Ukraine में मौजूद कनाडा ने Ukraine में मौजूद अपने लोगों को वापस आने और वहां जाने का प्लान बनाने वालों को ऐसा न करने की एडवाइजरी जारी की थी। अब जापान ने भी अपने नागरिकों से सतर्क और सुरक्षित रहने को कहा है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी कमेंट ज़रूर दीजिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर मत कीजिए, फौरन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाल बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि हमारे हर आने वाले नए वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिल जाए। अगर आप मेरे चैनल का मेंबरशिप लेना चाहते हैं तो ज्वाइन बटन दबाकर मेंबर भी बन सकते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे और बताएंगे कि India क्या बोल रहा है। तब तक के लिए नमस्कार।